नमस्कार दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने Indian economy की इंट्रोडक्टरी पार्ट को कवर किया था। इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि वर्ल्ड बैंक ने विश्व की अर्थव्यवस्था को कैसे कैटेगराइज किया है। तो वर्ल्ड बैंक ने वर्ल्ड बैंक ने 1 जुलाई 2018 को इसने एक रिपोर्ट प्रकाशित की और इस रिपोर्ट में इसने बताया कि अगर हम किसी देश की व्यक्ति की प्रति व्यक्ति आय को अगर हम बेस मानते हैं तो विश्व की अर्थव्यवस्था को चार कैटेगरी में बांटा जा सकता है। तो सबसे पहले उसने per capita per capita income को क्या किया, बेस माना। उसने Per capita income को सॉरी Per capita income को बेस मान करके पूरे विश्व की अर्थव्यवस्था को कितने कैटेगरी में कैटेगराइज किया, फोर कैटेगरी में। तो ये फोर कैटेगरी क्या थे, आइए देखते हैं। तो ये फोर कैटेगरी में सबसे पहले तो हम किसी भी अगर हम किसी प्रति व्यक्ति आय के आधार पर अगर हम कैटेगरी वाइज अगर डिवाइड कर रहे हैं तो हम सबसे पहले तो हमें तीन कैटेगरी यहाँ पे अगर हम बेसिकली अगर ऐसे हम देखते हैं तो हम देख सकते हैं। एक कैटेगरी हो सकती है जो कि निम्न होगी, एक कैटेगरी वो होगी जो कि मध्य में होगी और एक कैटेगरी वो होगी जो उच्च होगी। लेकिन जो वर्ल्ड बैंक है उसने चार कैटेगरी में डिवाइड किया। तो उसने ये मध्य मध्य वाले कैटेगरी को ना लेकर के मध्य से पहले एक कैटेगरी को लिया और मध्य के बाद एक कैटेगरी को लिया, मतलब मध्य से कम, इसे हम कहेंगे निम्न मध्य, और मध्य से ज़्यादा मतलब उच्च से कम, इसे हम कहेंगे उच्च मध्य। तो ये चार कैटेगरीज थे जो कि वर्ल्ड बैंक ने रखे। पहला कैटेगरी था निम्न निम्न आय वाली अर्थव्यवस्था, दूसरी कैटेगरी थी निम्न मध्य आय वाली अर्थव्यवस्था, तीसरी कैटेगरी थी उच्च मध्य आय वाली अर्थव्यवस्था, और ये जो पांचवी कैटेगरी है यह है उच्च आय वाली अर्थव्यवस्था। तो इस अर्थव्यवस्था में कौन से लोग या किस देश के लोग की क्या, क्या इनकम है, प्रति व्यक्ति क्या वो इनकम जनरेट कर रहे हैं, उसके बेसिस पे इसने ये कैटेगरी किया है। तो वैसे व्यक्ति किसी देश के वैसे निवासी जो यूएस डॉलर में 995 अर्न करते हैं या इससे कम अर्न करते हैं तो उसे हम निम्न आय वाली अर्थव्यवस्था के रूप में जानते हैं। और यदि किसी देश के निवासी यूएस डॉलर में नाइन नाइन्टी फाइव से अड़तीस पंचानवे means three thousand eight hundred ninety five dollar के बीच, means nine ninety five rupees से, सॉरी यूएस डॉलर से ज़्यादा और अड़तीस सौ पंचानवे डॉलर तक अगर अर्न करते हैं तो उसे हम निम्न मध्य आय वाली अर्थव्यवस्था कहेंगे। इसके बाद यदि किसी देश में वहाँ के निवासी अड़तीस पंचानवे से बारह हज़ार पचपन यूएस डॉलर तक अगर अर्न करते हैं तो उसे उच्च मध्य आय वाली अर्थव्यवस्था के रूप में कैटेगराइज किया जाएगा। और जो अंतिम जो है उच्च उच्च आय वाली अर्थव्यवस्था, यदि कोई व्यक्ति यूएस डॉलर में, सॉरी, यूएस डॉलर में बारह हज़ार पचपन से ज़्यादा जो है अर्न कर रहा है तो उसे हम उच्च आय वाली अर्थव्यवस्था के रूप में जानेंगे। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि वह व्यक्ति जो कि यूएस डॉलर में nine ninety five rupees earn कर रहा है तो उस देश की अर्थव्यवस्था को हम निम्न आय वाली अर्थव्यवस्था मानेंगे। यदि किसी देश का निवासी नाइन नाइन्टी फाइव डॉलर और three eight nine five dollar के बीच अर्न कर रहा है तो उसे निम्न मध्य आय वाली अर्थव्यवस्था के रूप में जाना जाएगा। इसके बाद यदि कोई व्यक्ति three eight nine five US dollar से बारह हज़ार पचपन डॉलर तक अगर अर्न कर रहा है तो उसे हम उच्च मध्य आय वाली, और यदि कोई किसी देश का व्यक्ति या निवासी यूएस डॉलर में बारह हज़ार पचपन रुपये से ज़्यादा अर्न कर रहा है तो उसे उच्च आय वाली अर्थव्यवस्था के रूप में कैटेगराइज किया जाएगा। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि वर्ल्ड बैंक ने, जो वर्ल्ड बैंक था उसने बेसिकली तीन कैटेगरी को लिया यूएस डॉलर में nine ninety five US dollar thirty eight ninety five and US dollar बारह हज़ार पचपन। तो ये तीन कैटेगरी के बेसिस पे उसने चार भाग में किसी देश की अर्थव्यवस्था को प्रति व्यक्ति आय के आधार पे डिवाइड किया। ठीक है, तो अगले वीडियो में हम देखेंगे ओनरशिप के आधार पर, ओनरशिप के आधार पर किसी अर्थव्यवस्था को कैसे बांटा जा सकता है। Thank you.